ये बात कुछ दिन पहले की है सर्दियां शुरू हो चुकी थी और बदकिस्मती से मेरी पोस्टिंग कश्मीर में हो गई वहाँ पर पहले ही दिन मैंने देखा कि एक आदमी एटियम में आता है और सो रुपे निकाल कर ले जाता है मेरे लिए यह कोई अचंबे की बात नहीं थी लेकिन मेरे कान तब खड़े हो गए जब वही वैक्ति अगले दिन फिर एटियम में पहुंचता है और दुबारा से सो रुपे निकाल कर ले जाता है और यह सिलसिला कई दिनों तक यूही चलता रहा उसमें मुझे कुछ अजीव लगा लेकिन मेरी यह शंका निराधार साबित होई सलाम फोजी साब क्यूंकि वह आदमी तो एक फोजी था एक दिन मैंने हिम्मत करके उससे पूछी लिया होजी साब मैं हर रोज देखता हूँ आप आते हो शाम को सो का नोट निकाले जाते हो यदि आप चाहो तो एक बार मी ज़्यादा पैसे भी निकाल सकते हो और आपका कई दिन का खर्चा चल सकता है लेकिन आप सो का नोट ही क्यों निकालते हो जवान मेरा जो यह अकाउंट है ना जब भी मैं इसमें से पैसे निकालता हूँ मेरी पत्नी के पास एक मेसिज जाता है क्योंकि कश्मीर का महौल तो आपको पता ही है और मोबाइल सर्विसिज और इंटरनेट तो यहां रोजी बंद हो जाता है तो इसी बहान मेरी पत्नी को मेरे घरवालों को पता चल जाता है कि मैं भी जिन्दा हूँ और मैं बिना किसी फिकर के अपने देश की रक्षा करता हूँ बस इसी लिए रोज सिर्फ सौर पे निकालता हूँ जजबातों को पिगला कर रगों में लोहा भरना परता है तब जाकर एक मा का लाल भरत मा का फोजे बनता है जैहिम एक उन्दा एक बाल भरत मस्कार किसी वान एगव प्रश एक का लाद में लोजेश कर दो प्रभ गड़ंगे वाने लोजेश अवर घजड़ में उसित न्दाद है चुर चुरो जाप है एक उन्दा़ में लोग्व एक्स एक्स में बज़ग है झाल झाल